शिक्षाभूमि_संस्थान यूट्यूब चैनल में मैं आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं। चलिए दोस्तों, ये ज्ञान बिंदु सर का ये 50 प्रश्नों का सेट, ये जो है नौवां सेट आज है और ये सेट जो है ऐसे सभी एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण है, लेकिन हम दे रहे हैं स्पेशल आपको bihar_daroga के लिए, जिनका भी bihar_daroga का एग्ज़ाम देना है उनके लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिएगा पहले क्वेश्चन से साइंस, सोशल साइंस से संबंधित ये वीडियो आपका है। देखिएगा पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, 1946 में नेहरू के नेतृत्व में गठित अंतरिम सरकार में निम्नलिखित में से किन वर्गों का प्रतिनिधित्व था? तो देखिएगा इसमें जो है आपका सभी वर्गों का प्रतिनिधित्व था। कहने का मतलब 1 2 3 4 5 5, ये सभी वर्गों का प्रतिनिधित्व था। अगला क्वेश्चन है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान सरकार एवं कांग्रेस के मध्य शांति स्थापना का कार्य किसे सौंपा गया? तो ये जो है तेज, तेज बहादुर सप्रू और एम आर जयकर, यानी कि ऑप्शन ए जो है सही है। अगला क्वेश्चन है 1924 में बंगाल का तारकेश्वर आंदोलन निम्न में से किसके विरुद्ध था? तो ये जो है मंदिरों में भ्रष्टाचार के विरुद्ध था। ठीक है, आगे देखिएगा 4 नंबर क्वेश्चन, वर्ष उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित पुस्तक साइलेंट स्प्रिंग, जिससे विश्व के पर्यावरणीय आंदोलन के गति मिली, के लेखक हैं। तो लेखक कौन है? तो ध्यान दीजिएगा इसका लेखक जो है आपका रेचल कार्सन, रेच, रेचल कार्सन जो है इसका सही आंसर है। आगे देखिएगा 5 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून, पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल, तंबाकू निषेध दिवस ये जो है गलत है, ये आपका 31 मई होगा। कितना? 31 मई। ठीक है, 31 मई जो है इसका सही आंसर है। ओजोन दिवस 16 सितंबर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ग्रीन पीस इंटरनेश-, इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये जो है आपका एम्स्टर्डम में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन संवैधानिक प्रावधानों को अनुच्छेद 368 के दायरे के बाहर संसद के दोनों सदनों में साधारण बहुमत द्वारा संशोधित, संशोधित किया जा सकता है? तो देखिए 368 में क्या है अनुच्छेद, तो संविधान संशोधन, तो कहने का मतलब इससे बाहर जो है साधारण बहुमत से जो है ए, मतलब ए, किया गया, किया जा सकता है। किसको किसको? तो देखिएगा राज्यों के विधान परिषदों का उत्सादन या सृजन, सही बात है। फिर नागरिक, नागरिकता अर्जन और समाप्ति, सही बात है। फिर नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना, ये भी सही बात है। 1 2 3 सही है। बाकी जो है आपका ये राष्ट्रपति का निर्वाचन और इसकी रीति, संघ और राज्यों के बीच विधायी शक्तियों का विवरण, तो ये जो है आपका 1 2 3 ऊपर वाला तीनों जो है आपका सही है, यानी 1 2 3 जो है आपका सही है। देखिएगा तो इसका आंसर जो है आपका 1 2 3 यानी कि बिहार हो जाएगा। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अगला जो है आपका कह रहा है क्या, भारतीय रिजर्व आयोग के अनुसार एक राष्ट्रीय दल के रूप में मान्य होने के लिए एक राजनीतिक दल का कितने राज्यों में मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल के रूप में होना आवश्यक है? तो कम से कम जो है चार राज्य में, ठीक है, तो ऑप्शन सी आंसर है। आगे देखिएगा, निम्नलिखित में से किसे अशोक चंद्रा द्वारा भारत में आर्थिक मंत्रिपरिषद कहा गया? तो ये जो है योजना आयोग को कहा गया। योजना आयोग का गठन कब हुआ था ये कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला क्वेश्चन है, सेनिया परंपरा क्या है? तो ये जो है आपका अकबर के दरबार में प्रख्यात संगीतज्ञ तानसेन का नाम से जाने जानी जाने वाली संगीत परंपरा। तो तानसेन का मूल नाम क्या है ये कमेंट बॉक्स में बताना है। आगे देखिएगा, जनेवा प्रोटोकॉल संबंधित है, तो जनोवा जिनेवा प्रोटोकॉल संबंधित है रासायनिक तथा जैविक हथियारों के इस्तेमाल पर रोक से। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से युग्मों पर विचार कीजिए और कह रहा है कौन सुमेलित है। तो इसमें से जो है आपका नाकरेक जीवमंडल रिजर्व जो है गारो पहाड़ियाँ, यही सही है, यानी कि केवल एक सही है, ठीक है। आगे देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, तो ध्यान दीजिएगा। देखिएगा आपको कोटोपैक्सी इक्वाडोर सही है, किलिमंजारो तंजानिया सही है, ये गलत है, ठीक है। विसुवियस इटली, यानी कि आपका जो है यही जो है आपका सही होगा, यानी कि ये जो है गलत है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और क्या पूछ रहा है आगे देखिएगा। हाँ, संबंधित व्यक्ति पूछ रहा है, ठीक है। तो देखिए इस, इस तीनों जो कथन है उससे संबंधित व्यक्ति कौन है, तो देखिएगा इनकी मध्यस्थ में गांधी इरविन समझौते को अस्तित्व में लाने में मदद की। फिर 1922 ईस्वी में अंग्रेजों ने इन्हें नाइटहुड की उपाधि प्रदान की। फिर वे पूना समझौते के लिए भी आंशिक रूप से उत्तरदायी थे। तो इसके इस संबंध में यानी कि निम्नलिखित व्यक्तियों में से कौन उपयुक्त विवरणों को संदर्भित करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपको तेज बहादुर सप्रू, ऑप्शन ए सही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस ने निम्नलिखित में से किस देश में आज़ाद हिंद रेडियो जो है शुरू किया था? तो ये जो है जर्मनी में किया था, ठीक है। आगे देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, विभाजन विरोधी आंदोलन स्वदेशी आंदोलन के दौरान किसने राजनीतिक स्वतंत्रता किसी राष्ट्र की प्राणवायु है का नारा दिया था? तो ये जो है अरविंद घोष ने दिया था। किसने दिया था? अरविंद घोष ने। अगला क्वेश्चन है, पंचायत चुनावों में अनुसूचित जातियों के लिए पदों का आरक्षण किस राज्य में लागू नहीं होगा? तो किस राज्य में लागू नहीं होगा? तो ये अरुणाचल प्रदेश में लागू नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है, राज्य विधानमंडल के धन विधेयक के विषय में कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है वो ध्यान देना है। तो देखिएगा, धन विधेयक केवल विधान विधानसभा से ही प्रस्तुत किया जा सकता है, यानी कि सही है, बिल्कुल सही ये कह रहा है, ठीक है। धन विधेयक जो है केवल विधानसभा और केंद्र में लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है, वो जो है दूसरा जो है कथन गलत है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन प्रथम जनजातीय लोकसभा अध्यक्ष थे? तो प्रथम जनजातीय लोकसभा अध्यक्ष थे पी ए संगमा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, पटोला बुनाई परंपरागत रूप से कहाँ पर की जाती है? तो ये जो है कहाँ पर की जाती है? तो देखिएगा इसका आंसर जो है आपका सूरत और पाटन होगा, सूरत और पाटन होगा। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन है, बाकू जो है बाकू की प्रसिद्धि क्यों है, यानी बाकू जो है किस लिए प्रसिद्ध है? तो ये पेट्रोलियम के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, संसद में पहला लोकपाल विधेयक कब रखा गया? तो पहला लोकपाल विधेयक जो है उन्नीस सौ अड़सठ में रखा गया, ऑप्शन सी सही है। महात्मा गांधी ने अपनी आत्मकथा मूल रूप से तो गुजराती में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए चौबीस नंबर, एक मिनट, यहाँ चौबीस नंबर, सुब्रतो कप का संबंध क्या चीज़ से है? तो सुब्रतो कप आपका फुटबॉल से है, है ना। आगे देखिएगा चौबीस नंबर हो गया। पच्चीस नंबर, निम्न में से किस एक अधिनियम के द्वारा भारतीय संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी? तो देखिएगा इसमें से जो है आपका कोई नहीं होगा, यानी कि डी, और किसके तहत है ये आपको बताना है। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ ठीक है ठीक है, तो किसके तहत हुआ है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आगे देखिएगा छब्बीस नंबर, ग्रीन मफलर संबंधित है, तो ये आपका ध्वनि प्रदूषण से संबंधित है। आगे देखिएगा सत्ताईस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिएगा ये आपका पेरियार जो है आपका हंगुल, ये गलत है। पेरियार में कोची है? हाथी है, हाथी है, ठीक है, हाथी। चलिए आगे बढ़ते हैं। कनिष्क के सारनाथ बौद्ध प्रतिमा अभिलेख की तिथि क्या है? तो आपका इक्यासी ईस्वी है, इक्यासी ईस्वी, अठहत्तर ईस्वी में इन्होंने क्या चलाया था? तो शक संवत चलाया था। आगे देखिए औरंगजेब ने किसको साहिबात उज जमानी का उपाधि प्रदान किया? तो ये जो है आपका जहां आरा को, जहां आरा को प्रदान किया। अगला क्वेश्चन है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शिष्य थे? तो किसके शिष्य थे? तो देखिएगा ये जो है आपका ख्वाजा उस्मान हारूनी, ऑप्शन डी जो है सही है। अगला जो है इकतीस नंबर क्या कह रहा है, बंगाल के विभाजन के समय बंगाल का लेफ्टिनेंट गवर्नर था, तो ये कौन था? तो आपका एंड्रयू था, सर एंड्रयू, इकतीस का ए। चलिए आगे बत्तीस नंबर, जालियांवाला बाग नरसंहार पर कांग्रेस जांच समिति की रिपोर्ट के प्रारूप को लिखने का कार्य सौंपा गया था, तो किसको सौंपा गया था? तो ये महात्मा गांधी को सौंपा गया था। अगला देखिएगा, बेतार संचार पृथ्वी की सतह को निम्नांकित द्वारा परिवर्तित किया जाता है, तो ये आपका आयन मंडल द्वारा किया जाता है। अगला है, चीनी लेखक भारत का उल्लेख किस नाम से करते थे? तो वो जो है इन तू, यानी कि ऑप्शन बी जो है सही आंसर है, इन तू के नाम से, इन तू।
आगे देखिएगा पैंतीस नंबर क्वेश्चन, पैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन था? तो ये सुभद्र थे, सुभद्र। अगला क्वेश्चन है कि मौर्य काल में सीता से क्या तात्पर्य था? तो राजकीय भूमि से प्राप्त आय, ऑप्शन सी जो है सही आंसर है। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन है डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की स्थापना से संबंधित था, तो कौन सा संबंधित थे? तो ये जस्टिस रानाडे यानी एम जी रानाडे। आगे देखिएगा अनुपातिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था निर्वाचन क्रिया प्रणाली के रूप में सुनिश्चित करती है, तो ये जो है आपका आंसर क्या होगा? तो सरकार में स्थिरता, इसका आंसर होगा सरकार में स्थिरता। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन राज्य सरकार तथा स्थानीय शासन के बीच राजस्व बंटवारे के लिए उत्तरदायी है? तो राजस्व बंटवारे के लिए उत्तरदायी है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा राज्य वित्त आयोग। अगला क्वेश्चन है मानसिक रूप से विकलांग हेतु राष्ट्रीय संस्थान निम्नलिखित में से कहाँ अवस्थित है? तो आपका दिल्ली में अवस्थित है। अगला देखिएगा इकतालीस नंबर, दिल्ली सल्तनत के किस शासक के शासनकाल में राग दर्पण का फारसी में अनुवाद किया गया? तो ये जो है आपका फिरोज शाह तुगलक के समय। आगे देखिएगा निम्नलिखित में से कौन सा कथन गोदावरी नदी के संदर्भ में गलत है? तो गोदावरी की नदी के संदर्भ में गलत है, ध्यान दीजिएगा। तो गोदावरी का उद्गम नासिक के निकट त्र्यंबकेश्वर पश्चिमी घाट से होता है, सही बात है। इस नदी की प्रमुख न-, सहायक नदियाँ मंजीरा, प्राणहिता, इंद्रावती और सबरी है, सही बात है। अगला देखिएगा प्राणहिता वर्ण वर्ध प्राणहिता वर्धा पेनगंगा और बेनगंगा के संगम से बनती है। आगे देखिएगा यह केवल महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा राज्यों से होकर प्रवाहित होती है, तो यही गलत है आपका, बाकी सब सही है। आगे देखिएगा उपराष्ट्रपति का पद रिक्त होने पर कितने दिनों के भीतर चुनाव कराने का प्रावधान है? तो ये जो है आपका कोई ए, मतलब सीमा तय नहीं है, कोई समय सीमा नियत नहीं है। आगे देखिएगा चौवालीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, चौवालीस नंबर, चौवालीस नंबर क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा। निम्नलिखित में से किन शासकों ने पश्चिमोत्तर भारत में सर्वाधिक संख्या में तांबे के सिक्के जारी किया? तो तांबा के सिक्का जो है सर्वाधिक जारी किया, तो ये कुषाण शासकों ने। चौवालीस का जो है आपका ऑप्शन सी होगा। आगे देखिएगा पैंतालीस, कोराडी थर्मल पावर स्टेशन कहाँ स्थित है? तो ये जो है आपका नागपुर में स्थित है। आगे देखिएगा निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। नागालैंड को उन्नीस सौ तिरसठ में राज्य बनाया गया, सही बात है। मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय को उन्नीस सौ बहत्तर में राज्य बनाया गया, जबकि मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश को उन्नीस सौ छियासी में, ये गलत है, ठीक है। ये उन्नीस सौ पचहत्तर आपका सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए, यानी कि कह रहा था कोची सत्य पूछ रहा था ना, हाँ, तो यानी कि एक और दो आपका सही है, यानी क्या होगा ऑप्शन बी बिल्कुल सही है।
आगे देखिएगा सैंतालीस नंबर, भारत में श्वेत क्रांति का जनक कौन? वर्गीज कुरियन। और एम एस स्वामीनाथन क्या कौन क्रांति के जनक है, कमेंट बॉक्स में बताइए। आगे निम्नलिखित में से कौन सा एक मानव संसाधन विकास मंत्रालय में विभाग नहीं है? मानव संसाधन संसाधन विकास मंत्रालय में विभाग नहीं है, इनमें से कौन है वैसा जो विभाग नहीं है? तो देखिएगा ये आपका तकनीकी शिक्षा विभाग, ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर है। उनचास नंबर देखिएगा, कह रहा है क्या आ, मिलान करना है, है ना, तो मिलान करना है तो कर दीजिए मिलान। देखिए लच्छू महाराज ये कथक से हैं, फिर जो है फयाज खां ये ध्रुपद से हैं, सिद्धे सिद्धेश्वरी देवी तो ये ठुमरी से हैं, और तलत महमूद ये गजल से हैं, ठीक है। तो ये आपका आ, सही है, बाकी आपका जो आंसर होगा उस अनुसार से आप लगा लीजिएगा, ठीक है। आगे निम्नलिखित में से निम्न में से किस वैदिक साहित्य में मोक्ष की चर्चा मिलती है? तो ये जो है आपका उपनिषद में मिलती है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, ये पचास प्रश्नों का सेट था। हमारा प्रयास रहता है कि कम से कम समय में आपको पूरा पचास क्वेश्चन समाप्त किया जाए। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों बात शेयर कीजिए। तो आज इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।